हेलो बच्चों, एक बार फिर मैं आलोक कुमार आप सभी का Alok Physics Class में स्वागत करता हूं। जैसा कि हम लोगों ने पिछले क्लास में बच्चों गुरुत्व गुरुत्वाकर्षण के संदर्भ में गुरुत्व त्वरण पर व्याख्या किया था और हम लोगों ने ये जाना था कि गुरुत्व त्वरण के मान में किस किस प्रकार से परिवर्तन आता है, जिसमें हम लोगों ने आपको चार फैक्टर बताया था। एक ऊंचाई का प्रभाव बताया था, एक गहराई का प्रभाव बताया था, एक पृथ्वी के आकृति का प्रभाव बताया था और चौथा था पृथ्वी के घूर्णन गति के कारण गुरुत्व त्वरण के मान में परिवर्तन आता है, है ना। तो चलिए आज हम लोग उसी कक्षा को आज आगे बढ़ाते हैं बच्चों और एक नए टॉपिक्स जिसको हम लोग गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र कहते हैं, इसके बारे में हम लोग जानने का प्रयास करते हैं, है ना। तो ये बहुत आसान टॉपिक्स है, आप लोग जान सकते हैं। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे बच्चों की गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है, गुरुत्वाकर्षण का विभव क्या होता है, गुरुत्वीय ऊर्जा क्या होती है। तो इन सब विभिन्न टॉपिक्स पे हम लोग कर्म, कर्म है ना, क्रमागत रूप से हम लोग इसमें चर्चा करेंगे बच्चों। तो चलिए हम लोग बिना समय गंवाए जो है हम लोग चर्चा करते हैं कि गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र किसको कहते हैं, है ना। तो सिंपल सा बात है बच्चों की किसी द्रव्यमान के यदि चारों ओर जो होता है, जब दो द्रव्यमान को आपस में रखा जाता है, आप लोग जानते हैं बच्चों कि जब दो द्रव्यमान को जब आपस में रखा जाता है तो दोनों द्रव्यमान जो होता है एक बल का अनुभव करता है, जिसको आप लोग कहते हैं गुरुत्वाकर्षण बल हम लोग कहते हैं बच्चों। ये बात आप लोग अच्छी तरह से जानते होंगे, है ना। तो कोई भी द्रव्यमान जो होता है अपने चारों ओर जो होता है एक क्षेत्र बनाता है, है ना, एक क्षेत्र बनाता है। और होता है क्या कि उस क्षेत्र के अंदर जब हम लोग किसी दूसरे द्रव्यमान को ले जाते हैं ना, तो वो एक प्रकार का बल का अनुभव करता है। तो इसी क्षेत्र को, वह सीमित क्षेत्र ही जो होता है उसी को हम लोग गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र कहा जाता है। तो इसका सबसे पहले परिभाषा हम लोग इस प्रकार लिखेंगे, किसी द्रव्यमान के चारों ओर का, देखिए किसी द्रव्यमान, है ना, किसी द्रव्यमान के, है ना, किसी द्रव्यमान के चारों ओर, चारों ओर का वह सीमित क्षेत्र, किसी द्रव्यमान के चारों ओर का वह सीमित क्षेत्र जहां, है ना, जहां किसी, है ना, जहां किसी अन्य द्रव्यमान को लाने पर, जहां किसी अन्य द्रव्यमान को, जहां किसी अन्य द्रव्यमान को लाने पर आकर्षण बल का अनुभव करता है, आकर्षण बल का, आकर्षण बल का अनुभव करता है, अनुभव करता है तो वह सीमित क्षेत्र है ना, तो वह सीमित क्षेत्र, तो वह सीमित क्षेत्र गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र कहलाता है। तो वह सीमित क्षेत्र गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र कहलाता है, है ना, Gravitational field कहलाता है, गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र कहलाता है बच्चों। तो ये बात आप लोगों को समझ में आ गया होगा बच्चों, है ना। जैसे कि मान लेते हैं कि ये एक कोई द्रव्यमान है, ये एक छोटा सा कोई द्रव्यमान है या बड़ा भी द्रव्यमान हो सकता है, है ना। तो ये अपने चारों ओर एक क्षेत्र बनाता है, है ना, जिसको हम लोग कहते हैं प्रभाव का क्षेत्र, है ना, समझे। और इस क्षेत्र के अंदर यदि हम लोग कोई दूसरा द्रव्यमान को ले जाते हैं तो ये क्या करता है, ये छोटा वाला द्रव्यमान जो है इस द्रव्यमान के कारण एक बल का अनुभव करता है। लेकिन वही यदि इस क्षेत्र के बाहर यदि इस द्रव्यमान को रखेंगे तो कोई बल का अनुभव नहीं करेगा। तो इसका मतलब है कि जहाँ तक वो एक रेंज होता है कि कहाँ तक जो है ये एक बल का अनुभव करता है, है ना, तो वह सीमित क्षेत्र, जैसे कि इस वस्तु को यहीं तक लाएंगे तो ये बल का अनुभव करेगा, इसके बाहर ले जाएंगे तो नहीं करेगा। इसका मतलब है कि ये द्रव्यमान इस ये जो है अपना एक क्षेत्र निर्मित किया है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र कहते हैं। तो समझ में आ गया होगा बच्चों। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। उसके बाद है बच्चों गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र की तीव्रता किसको कहते हैं। देखिए गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र की तीव्रता, गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं, किसको कहते हैं, है ना, एल है ना, जिसको हम लोग कहते हैं Gravitational field intensity भी इसको हम लोग कहते हैं बच्चों। तो किसको कहते हैं गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र की तीव्रता? तो देखिए हर क्षेत्र का अलग अलग अपनी तीव्रता होता है। तो कोई क्षेत्र क्या होता है बच्चों कि किसी दूसरे वस्तु को या किसी अन्य द्रव्यमान को अधिक बल से खींचता है, है ना। कोई ऐसा क्षेत्र होता है जो किसी अन्य वस्तु या अन्य द्रव्यमान को कम बल से खींचता है। तो इसका मतलब है कि हर क्षेत्र की अपनी अपनी तीव्रता होती है। तो आखिर जो क्षेत्र के अंदर है ना, क्षेत्र के अंदर किसी अन्य वस्तु पर कोई कितना बल लगाता है, है ना, कितना बल लगाता है, वह जो क्षेत्र है बन रहा है, जैसे यही क्षेत्र आपको बताएं ये गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र है, तो इस द्रव्यमान पर वो कितना बल लगाता है। यदि अधिक बल लगाता है तो कहेंगे कि क्षेत्र की तीव्रता अधिक है, यदि वो कम बल लगाता है तो कहेंगे कि क्षेत्र की तीव्रता कम होती है, है ना। तो आखिर बल के ही संदर्भ में जो होती है क्षेत्र की तीव्रता को हम लोग परिभाषित करते हैं। तो इसको हम लोग परिभाषित इस प्रकार कर-, करते हैं बच्चों कि गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र के अंदर, है ना, गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र के अंदर एकांक द्रव्यमान द्वारा अनुभव किया गया बल को, समझे ना, हम लोग गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। तो देखिए इसका परिभाषा हम लोग इस प्रकार देते हैं बच्चों कि गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र के अंदर, गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र के अंदर, है ना, गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र के अंदर एकांक द्रव्यमान द्वारा, है ना, एकांक द्रव्यमान द्वारा, एकांक द्रव्यमान द्वारा अनुभव किया गया बल को, अनुभव किया गया, अनुभव किया गया बल को, है ना, क्या कहते हैं, गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। अनुभव किया गया बल को गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र की, है ना, गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। माने कोई बल कितना, माने कोई द्रव्यमान क्षेत्र के अंदर कितना बल का अनुभव करेगा। जैसे कि मैं आप लोगों को कैलकुलेशन के द्वारा दिखाता हूँ। मान लेते हैं बच्चों की एम द्रव्यमान का कोई वस्तु है, है ना, जैसे एम द्रव्यमान का, एम द्रव्यमान का कोई वस्तु, कोई वस्तु क्षेत्र के अंदर, मतलब गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र के अंदर, है ना, क्षेत्र के अंदर, क्षेत्र के अंदर एफ बल का अनुभव करता है, है ना, एफ बल का अनुभव करता है, एफ बल का अनुभव करता है बच्चों, है ना। तो अब बताइए एकांक द्रव्यमान जो है, एकांक द्रव्यमान क्षेत्र के अंदर, एकांक द्रव्यमान का कोई वस्तु क्षेत्र के अंदर कितना बल का अनुभव करेगा, एफ बाय एम बल का अनुभव करेगा। हम लोग जानते हैं ये बच, तो यही हो गया एकांक द्रव्यमान। परिभाषा के अनुसार एकांक द्रव्यमान द्वारा अनुभव किया गया बल, है ना, वो हम लोग गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। तो एम द्रव्यमान का कोई वस्तु क्षेत्र के अंदर एफ बल का अनुभव करता है, तो एकांक द्रव्यमान का वस्तु उस क्षेत्र के अंदर कितना बल का अनुभव करेगा, एफ बाय एम बल का अनुभव करेगा। तो इसी को हम लोग कहते हैं बच्चों गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र की तीव्रता, जिसको हम लोग किस, है ना, कैसे सूचित करते हैं, इसको हम लोग करली जी से हम लोग सूचित करते हैं बच्चों, इसको हम लोग करली जी से सूचित करते हैं। तो करली जी मतलब आप गुरुत्वाकर्षण के संदर्भ में हर चीज़ को जी से ही सूचित किया जाता है। आप गुरुत्वाकर्षण में यदि आप गुरुत्व त्वरण को पढ़ेंगे तो छोटी जी से, गुरुत्वाकर्षण नियतांक पढ़ेंगे तो बड़ी जी से, और यहाँ पर जो हम लोग गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र की तीव्रता देख रहे हैं इसको भी हम लोग करली जी से सूचित करते हैं। तो curly G is equal to क्या होता है बच्चों, एफ बाई एम हो जाता है, है ना, एफ बाई एम। तो इसी को हम लोग गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं, है ना, गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। तो गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक कितना होता है बताओ, इसका मात्रक क्या होगा। देखिए तो इसका मात्रक हम लोग जानते हैं, इसका मात्रक क्या होता है। देखिए एसआई मात्रक यदि हम लोग कहेंगे तो इसका एसआई मात्रक क्या हो जाएगा, एसआई मात्रक एम के सिस्टम में इसका मात्रक कितना हो जाएगा। तो बल का मात्रक हम लोग जानते हैं न्यूटन होता है, बल का मात्रक क्या होता है न्यूटन, और द्रव्यमान का मात्रक होता है किलोग्राम, नहीं किलोग्राम होता है, हम लोग ये चीज़ जानते हैं। तो इसका मतलब है कि एसआई मात्रक में, है ना, एसआई सिस्टम में इसका मात्रक होता है न्यूटन प्रति केजी हो जाएगा इसका मात्रक। तो और तरह से भी आप लोग इसका मात्रक दे सकते हैं बच्चों।
जैसे कि मान लेते हैं कि अभी हम लोग ने कहा कि एक द्रव्यमान यहाँ पर है बच्चों, एम द्रव्यमान है ना, एम द्रव्यमान है। ये द्रव्यमान जो है अपने चारों ओर क्या करता है, गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र विकसित करता है, आप जान रहे हैं। और इसके अंदर एक छोटा सा द्रव्यमान हम लोग एम द्रव्यमान का लाते हैं। तो ये, ये द्रव्यमान इस क्षेत्र के अंदर कितना बल का अनुभव करेगा वो इस क्षेत्र की तीव्रता पर निर्भर करता है। तो हम लोग क्या करते हैं, मान लेते हैं कि दोनों के बीच की दूरी अभी फिलहाल कितनी है, आर है। तो यहाँ पर देखिए क्या लिखते हैं कि माना, माना एम द्रव्यमान है ना, एम द्रव्यमान के कारण निर्मित गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र, एम द्रव्यमान के कारण निर्मित है ना, एम द्रव्यमान के कारण निर्मित गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र के अंदर, निर्मित गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र के अंदर, क्षेत्र के अंदर एम द्रव्यमान का है ना, एम द्रव्यमान का कोई वस्तु, एम द्रव्यमान का कोई वस्तु को आर दूरी पर रखा गया है, आर दूरी पर रखा गया है, है ना, आर दूरी पर रखा गया है। तो दोनों के बीच कितना बल लगेगा, तो लिखेंगे दोनों के बीच लगने वाला बल कितना होगा, दोनों द्रव्यमानों के बीच लगने वाला बल, तो लिखिए दोनों द्रव्यमानों के बीच, दोनों द्रव्यमानों के बीच लगने वाला बल, दोनों द्रव्यमानों के बीच लगने वाला बल कितना होगा। तो हम लोग एफ इज इक्वल टू हम लोग पढ़े हैं बच्चों जी एम एम और बटा यहाँ पर हो जाएगा आर स्क्वायर. तो यह मान जो है बच्चों हम लोग क्या करेंगे, गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र की तीव्रता का जो समीकरण होता है ये वाला समीकरण जो है यहाँ पर हम लोग रख देंगे। तो लिखेंगे एफ का मान समीकरण नंबर एक में रखने पर, लिखिए एफ का मान, एफ का मान, एफ का मान समीकरण एक में रखने पर, है ना, एफ का मान हम लोग समीकरण नंबर एक में रखेंगे तो क्या मिलेगा हम लोग, तो, तो गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र की तीव्रता कितनी हो गई, है ना, गुरुत्वाकर्षण, तो गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र की तीव्रता कितनी हो गई, तो curly G is equal to कितना हो जाएगा, तो curly G is equal to F का वैल्यू यहाँ पे रख देंगे जी एम एम और नीचे में हो गया आर स्क्वायर इंटू एम, तो एम एम यहाँ से कैंसिल हो गया, तो that's implies curly G is equal to हो गया बच्चों, ये हो जाएगा जी एम बटा आर स्क्वायर. तो ये मेरा निकल गया गुरुत्वाकर्षण है ना क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक हो गया बच्चों, है ना। तो इसका मात्रक क्या होता है आप लोग जान गए बच्चों, इसका मात्रक होता है कि न्यूटन प्रति केजी स्क्वायर होता है, है ना। अब इसका हम लोग और भी बहुत कुछ निकाल सकते हैं, जैसे इसका डायमेंशन यदि निकालना चाहेंगे, है ना, तो इसका बीमा क्या होता है एक बार हम लोग निकाल देते हैं।
है ना, बीमा। तो ये आप लोग देखें कि curly G is equal to कितना होता है, एफ बाय एम होता है। आप इसको भी सॉल्व करिएगा ना बच्चों, तो इसका भी मात्रक वही आएगा, न्यूटन प्रति, है ना, केजी आएगा। एग्जाम में जो है बच्चों ऑब्जेक्टिव में इसका कभी-कभी डायमेंशन जो है आप लोगों को पूछा जाता है। तो इसका डायमेंशन जो होता है बच्चों, बल का डायमेंशन क्या होता है, जैसे एम एल यहाँ पर हो गया टी, है ना, माइनस टू, ये बल का डायमेंशन हो गया। फिर नीचे में आपका क्या आ जाता है, के जी होता है, नहीं तो के जी का भी डायमेंशन एम होता है, तो ये एम एम कैंसिल हो गया, तो इसका डायमेंशन क्या हो जाएगा, एल टी माइनस टू, जो कि त्वरण के जैसे बराबर होता है। तो ये क्या होता है, इसका बीमा लगभग त्वरण के बराबर होता है, है ना। गुरुत्व त्वरण आप लोग पढ़े होंगे बच्चों, तो ये जस्ट गुरुत्व त्वरण का इसका जो बीमा होता है गुरुत्व त्वरण के बराबर होता है। तो ये गुरुत्व त्वरण के बराबर है या गुरुत्व त्वरण के समान होता है। नहीं, हम लोग देखें, आप लोगों को डायमेंशन बताने का मकसद भी मेरा यही था बच्चों कि मैं आप लोगों को ये बात का अनुभव या फील करा सकूं कि गुरुत्व गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र की जो तीव्रता होती है उसका व्यंजक, है ना, गुरुत्व त्वरण के व्यंजक के समान होता है। तो ये मैं भी यहाँ पर लिख देना चाहता हूँ बच्चों यही चीज़, ताकि आप लोगों को कन्फ्यूजन ना हो। तो यहाँ पे लिखेंगे, देखिए गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र की तीव्रता, है ना, गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र की तीव्रता, गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र की तीव्रता का जो एक्सप्रेशन होता है, जो व्यंजक होता है, का व्यंजक गुरुत्व त्वरण, है ना, गुरुत्व त्वरण के, गुरुत्व त्वरण के व्यंजक के, है ना, गुरुत्व त्वरण के व्यंजक के समान होता है, है ना, व्यंजक के समान होता है। लेकिन बच्चों याद रखिएगा दोनों अलग-अलग फिजिकल क्वांटिटी होती है, दोनों का फिजिकल क्वांटिटी अलग-अलग होता है, दोनों का इंटरप्रिटेशन भी, दोनों का सिग्निफिकेंस भी, दोनों का अलग-अलग होता है। यहाँ पर याद रखिएगा बच्चों ये चीज़, है ना, दोनों अलग-अलग भौतिक राशि है। तो गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र की तीव्रता आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी बच्चों। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और अब हम लोग समझने का प्रयास करते हैं कि गुरुत्वाकर्षण विभव क्या होता है बच्चों, जिसको हम लोग गुरुत्व विभव भी कहते हैं। तो चलिए हम लोग अब देखते हैं बच्चों आगे कि गुरु, है ना, गुरुत्वाकर्षण या गुरुत्व विभव जिसको हम लोग कहते हैं क्या होता है। देखिए गुरुत्व विभव, तो सबसे पहले हम आपको इसको परिभाषित कर देते हैं बच्चों कि गुरुत्व विभव क्या होता है। देखिए गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र के अंदर, देखिएगा यहाँ इसका परिभाषा देखिएगा बच्चों, इसका परिभाषा इस प्रकार होता है कि गुरुत्वाकर्षण, है ना, गुरुत्वाकर्षण, गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र के अंदर, है ना, गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र के अंदर एकांक द्रव्यमान को, है ना, एकांक द्रव्यमान को, है ना, एकांक द्रव्यमान को अनंत से, है ना, अनंत से, अनंत से किसी दूसरे बिंदु तक, अनंत से किसी दूसरे बिंदु तक, अनंत से किसी दूसरे बिंदु तक लाने में, है ना, लाने में किया गया, लाने में किया गया कार्य को, लाने में किया गया कार्य को गुरुत्व विभव कहा जाता है, है ना, गुरुत्व विभव कहा जाता है या कहते हैं, गुरुत्व विभव कहते हैं, है ना। इसका परिभाषा एक बार मैं फिर से पढ़ देता हूँ बच्चों कि गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र के अंदर एकांक द्रव्यमान को अनंत से किसी दूसरे बिंदु तक लाने में किया गया कार्य को गुरुत्व विभव कहते हैं। जैसे आप लोग इसको इस प्रकार समझ सकते हैं बच्चों, है ना, कि एक, एक यहाँ पर द्रव्यमान है बच्चों, देखिए आप इसको समझिएगा, है ना, यहाँ पर एक द्रव्यमान है, ये द्रव्यमान जो होता है ये एम द्रव्यमान है बच्चों, ये अपने चारों ओर जो होता है एक गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र बनाया, समझे, ये अपने चारों ओर जो होता है गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र विकसित करेगा। तो अब कहते हैं कि अनंत दूरी से कोई अनंत मतलब अनंत दूरी से यदि एम द्रव्यमान के वस्तु को इसके अंदर यदि हम लोग लाएंगे बच्चों, है ना, तो जितना कार्य हमको करना पड़ेगा उसी कार्य को हम लोग कहते हैं गुरुत्व विभव। तो आप लोग बात को समझ में आ गया बच्चों कि जैसे कि मान लेते हैं कि ये द्रव्यमान और ये इसका क्षेत्र अनंत दूरी तक फैला हुआ है, इस द्रव्यमान के कारण मतलब ये बिंदु जो है अभी इन्फिनिटी पर है, मतलब ये द्रव्यमान अपना गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र जो है अनंत दूरी तक फैलाए हुए रखा हुआ है, है ना, यहाँ पर अनंत है। और अब इस बिंदु से एम द्रव्यमान के वस्तु को हम लोग कहाँ करेंगे, इस बिंदु तक लाते हैं। तो सबसे पहली बात है कि अब दोनों ही द्रव्यमान के बीच में आकर्षण बल काम कर रहा है, आकर्षण बल तो इधर होगा, अब इधर ही काम कर रहा है, वस्तु को हम लोग इधर विस्थापित हम लोग कर रहे हैं, तो हम लोगों को कार्य हम लोगों का धनात्मक होगा बच्चों, है ना, विस्थापित कर रहे हैं, बल जब इधर लग रहा है और विस्थापन कर रहे हैं तो हम लोग कार्य का परिभाषा जानते हैं कि बल गुना विस्थापन को कार्य कहा जाता है। तो गुरुत्वाकर्षण बल इसको इधर लगा रहा है और हम लोग गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र के अंदर विस्थापित भी कर रहे हैं, तो इसका मतलब है कि एक कार्य वहाँ पर संपादित हो रहा है, कार्य हो रहा है। तो यही कार्य जो होता है गुरुत्वाकर्षण विभव का माप देता है, गुरुत्वाकर्षण विभव को परिभाषित करता है बच्चों। समझ में आ गया बच्चों? तो यहाँ पर देखिए आपको बाद में फिर समझाऊंगा ये बात, लेकिन आप लोगों को एक शॉर्ट आइडिया मैं यहाँ पर दे देता हूँ। देखिए मान लेता हूँ कि माना, देखिए माना एम द्रव्यमान है ना, माना एम द्रव्यमान के अंदर है ना, माना एम द्रव्यमान के अंदर अनंत से, माना एम द्रव्य, सॉरी, माना एम द्रव्यमान को होगा, बस सॉरी यहाँ गलती हो गया बच्चों, कि एम द्रव्यमान को अनंत से, एम द्रव्यमान को अनंत से किसी दूसरे बिंदु तक, अनंत से किसी दूसरे बिंदु तक, है ना, दूसरे बिंदु तक लाने में, लाने में किया गया कार्य, लाने में किया गया कार्य कितना है, डब्लू है। लाने में किया गया कार्य डब्लू है। तो, तो एकांक द्रव्यमान को अनंत से किसी दूसरे बिंदु तक लाने में किया गया कार्य कितना होगा? यदि हम एम द्रव्यमान के वस्तु को अनंत से किसी दूसरे बिंदु तक लाने में हमको डब्लू कार्य करना पड़ता है, तो एकांक द्रव्यमान को अनंत से किसी दूसरे बिंदु तक लाने में कितना कार्य करना पड़ेगा, कितना कार्य करना पड़ेगा? तो हम लोग कितना कार्य करना पड़ेगा, डब्लू बाय एम काम करना पड़ेगा। तो यही जो आप देख रहे हैं वैल्यू जो होता है वो क्या देता है बच्चों, गुरुत्वाकर्षण विभव का माप देता है। इसका मतलब है कि V is equal to कितना हो जाएगा मेरा, डब्लू बाय एम होता है, है ना। यही <coughs> यही इसका व्यंजक है बच्चों। समझ में आ गया आप लोगों को? तो अब बताइए गुरुत्वाकर्षण विभव का, है ना, या गुरुत्व विभव का, गुरुत्व विभव का मात्रक क्या होगा, है ना। गुरुत्व विभव का मात्रक, तो कार्य का मात्रक आप लोग जानते हैं बच्चों जूल होता है, और द्रव्यमान का मात्रक क्या होता है, किलोग्राम होता है, आप लोग जानते हैं। तो जूल को हम लोग जे से इंडिकेट करते हैं और किलोग्राम को केजी से इंडिकेट करते हैं। तो ये एसआई है ना मात्रक पद्धति में इसका मात्रक हो गया जूल प्रति केजी होता है। तो अब इसका हम लोग व्यंजक निकालेंगे बच्चों, ठीक है। हम लोग अब देखिए इसका व्यंजक हम लोग कैसे निकालते हैं, इस चीज़ पर थोड़ा सा बच्चों आप लोग ध्यान देंगे। देखिए गुरुत्व विभव का व्यंजक हम लोग कैसे निकालते हैं, समझिए। गुरुत्व विभव का व्यंजक, गुरुत्व विभव का व्यंजक हम लोग कैसे निकालते हैं, इसको समझने का प्रयास करिए। मान लेते हैं कि बच्चों कि यहाँ पर एक बड़ा द्रव्यमान एम रखा गया है, जो कि अपना, है ना, जो कि अपना क्षेत्र जो होता है ना बच्चों, वो अनंत दूरी तक फैलाया हुआ है। क्षेत्र के संदर्भ में एक बात मैं आप लोगों को और बता देता हूँ बच्चों कि गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र जो होता है, चाहे कोई भी क्षेत्र हो, चाहे गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र हो, चाहे विद्युत क्षेत्र हो, चाहे वो चुंबकीय क्षेत्र हो, है ना, तीनों क्षेत्र की एक विशेषताएं होती है कि जब इस क्षेत्र का जब हम लोग सिद्धांत दे रहे होते हैं, है ना, जब इस क्षेत्रों का जब हम लोग सिद्धांत देते हैं, थ्योरी जब दे रहे होते हैं, तो हम लोग ये कल्पना करते हैं बच्चों कि ये सभी क्षेत्र अनंत दूरी तक फैला होता है। कहाँ तक फैला होता है? अनंत दूरी तक फैला होता है। लेकिन जब हम लोग इसका प्रयोग करते हैं, प्रायोगिक, प्रयोगात्मक रूप में हम लोग ये मानते हैं कि ये तीनों क्षेत्र जो होता है सीमित होते हैं, सीमित फैले होते हैं, मतलब सीमित दूरी तक ये फैले होते हैं। तो अभी हम लोग क्या कर रहे हैं बच्चों, सिद्धांत दे रहे हैं, है ना। तो सिद्धांत देने के क्रम में हम लोग ये बात मानेंगे कि मेरा गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र अभी अनंत दूरी तक फैला होता है। तो हम लोग यहाँ पर उसी तरह माने बच्चों कि एम द्रव्यमान का एक वस्तु की कल्पना की है जो अपना गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र अभी अनंत दूरी तक फैलाया हुआ है।
अब यहाँ पर हम एक कल्पना करते हैं बच्चों कि एम द्रव्यमान का एक छोटा वस्तु रखा गया, चूँकि गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र अभी अनंत दूरी तक रखा गया है या फैला गया है, तो अभी दोनों ही वस्तु अभी कहाँ पर हैं, तो गुरुत्वा इसी इसी एम द्रव्यमान के कारण निर्मित गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र के अंदर ये द्रव्यमान रखा गया है। और ये वस्तु अभी कहाँ है बच्चों, अनंत पर है। अभी दोनों वस्तुओं के बीच की दूरी कितनी है, अभी दोनों वस्तुओं के बीच की दूरी हम लोग कह देते हैं एक्स है। इसको हम लोग ये मानते हैं कि दोनों बीच की दूरी कितनी है, एक्स है। दोनों वस्तुओं के बीच की दूरी अभी एक्स है। तो आप लोग जानते हैं कि एक्स यहाँ पर अभी जीरो है, है ना, वेरिएशन हो रहा है। यहाँ पर एक्स बराबर अनंत, इन्फिनिटी, मतलब कहने का मतलब है कि दोनों वस्तुओं के अभी के बीच की दूरी अभी अनंत है। सिर्फ x जो है हम इसका वेरिएशन को दिखा रहे हैं कि x यहाँ पर अभी जीरो है और x अभी यहाँ पर इन्फिनिटी, चूँकि दोनों के बीच की दूरी अभी x हम लोग माने हैं। X यहाँ पर जीरो है, यहाँ पर x infinity, मतलब अनंत को भी हम लोग एक दूरी से डिफाइन कर लिए है ना, अनंत को भी हम लोग एक दूरी से डिफाइन किए हैं जिसको हम लोग x कहते हैं। तो यहाँ पर देखिए एक बात समझिएगा, देखिए माना m द्रव्यमान, देखिए माना m द्रव्यमान के कारण, m द्रव्यमान के कारण निर्मित गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र, m द्रव्यमान के कारण निर्मित गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र के अंदर, निर्मित गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र के अंदर, निर्मित गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र के अंदर m द्रव्यमान का कोई वस्तु, है ना, m द्रव्यमान का, m द्रव्यमान का कोई वस्तु अनंत पर या अनंत दूरी पर रखा गया है, अनंत दूरी पर रखा गया है, अनंत दूरी पर रखा गया है ना। देखिए सुविधा के लिए हम लोग मान लेते हैं, सुविधा के लिए, किसके लिए, फॉर द कन्वेनियंस, है ना, सुविधा के लिए दोनों के बीच की दूरी, सुविधा के लिए दोनों के बीच की दूरी, सुविधा के लिए दोनों के बीच की दूरी x मानते हैं, x मानते हैं ताकि मेरा कैलकुलेशन हो सके। तो दोनों द्रव्यमानों के बीच लगने वाला बल कितना होगा बच्चों बताइए। तो दोनों द्रव्यमानों के बीच लगने वाला बल, दोनों द्रव्यमानों के बीच, दोनों द्रव्यमानों के बीच लगने वाला बल कितना हो जाएगा आप लोग जानते होंगे। तो F is equal to ये G, ये हो जाएगा एम एम बाई हो जाएगा एक्स स्क्वायर, समीकरण नंबर हम लोग एक मान लेते हैं इसको, है ना, ये बल होगा। अब हम लोग क्या करते हैं, <clears throat> चूंकि दोनों द्रव्यमानों के बीच में एक आकर्षण बल लग रहा है जिसको हम लोग गुरुत्वाकर्षण कहते हैं, है ना, गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं। ये द्रव्यमान चाहेगा कि इस द्रव्यमान को मैं अपनी ओर खींच लूंगा, तो इसका मतलब है कि बल की दिशा उसका इधर होगा बच्चों, बड़ी द्रव्यमान की ओर। अब हम करते हैं क्या, छोटे द्रव्यमान को इस बिंदु से, मतलब इस बिंदु को भी यदि हम लोग कुछ मान लेते हैं ए बिंदु, तो ए बिंदु से dx दूरी तक विस्थापित कर बी बिंदु तक हम लोग लाते हैं। यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी है, dx, तो dx दूरी से हम लोग विस्थापित करते हैं।
तो विस्थापन भी देखिए बल की ही दिशा में हो रहा है, विस्थापन की भी दिशा इधर है और गुरुत्वाकर्षण बल की भी दिशा इधर है। आप देखिए हम लोग यहाँ पर क्या करते हैं, समझ में आ गया बच्चों, फोटो आप लोगों को एक समझ में आ गया होगा, बल की भी दिशा इधर है, विस्थापन भी हम लोग वस्तु का इधर कर रहे हैं, है ना। तो अब देखिए यहाँ पर क्या करते हैं कि देखिए वस्तु को, देखिए द्रव्यमान एम को, द्रव्यमान एम को, एम को dx दूरी से, है ना, dx दूरी से, है ना, विस्थापित कर, dx दूरी से विस्थापित कर कहाँ लाते हैं, बी बिंदु पर लाते हैं, विस्थापित कर बी बिंदु पर लाते हैं, विस्थापित कर बी बिंदु पर लाते हैं। तो विस्थापन में किया गया कार्य कितना हो जाएगा आप लोग जानते हैं, बताइए तो। तो विस्थापन में किया गया कार्य, तो विस्थापन में किया गया कार्य कितना होगा बच्चों, तो कार्य का हम लोग जानते हैं कि D W is equal to क्या होता है, एफ वेक्टर डॉट यहाँ पर होता है डी एस वेक्टर। तो इसको यदि हम लोग तोड़ेंगे बच्चों तो हमको क्या मिलेगा, एफ डी एक्स, और यहाँ पर हमको मिलता है कॉस थीटा। आप लोग कार्य को पढ़े होंगे बच्चों। तो यहाँ पर चित्र के अनुसार आप हम लोग को बताइए कि बल और विस्थापन के बीच का कोण कितना होगा, क्योंकि बल और विस्थापन एक दूसरे के समांतर है, अतः दोनों के बीच का कोण थीटा हो जाएगा, नहीं। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर जानते हैं, लिख लिख भी देते हैं बच्चों कि यहाँ बल और विस्थापन, यहाँ पर गुरुत्वाकर्षण बल, यहाँ गुरुत्वाकर्षण बल, गुरुत्वाकर्षण बल तथा विस्थापन, विस्थापन एक ही दिशा में है, है ना, एक ही दिशा में है, विस्थापन एक ही दिशा में है, एक ही दिशा में है, अतः अतः theta is equal to zero degree हो जाएगा। और cos zero is equal to आप लोग जानते हैं बच्चों इज इक्वल टू वन होता है, तो इसका मतलब ये वैल्यू हो जाएगा वन। तो यहाँ पर कार्य कितना हो गया बच्चों देखिए, तो W is equal to हो जाएगा मेरा एफ डी एक्स। तो एफ का मान समीकरण एक से रख देते हैं, तो लिखेंगे देखिए एफ का मान, एफ का मान समीकरण एक से रखने पर, एफ का मान हम लोग समीकरण एक से रखने रखेंगे तो D W is equal to कितना मिलेगा बच्चों बताइए, एफ का मान यहाँ पे रखेंगे तो ये मिलेगा जी एम एम और नीचे में हो गया बाय एक्स स्क्वायर और यहाँ पर मेरा हो जाएगा डी एक्स। तो अब हम लोग समाकलन करेंगे, तो वस्तु को हम लोग कित कहाँ से कहाँ तक विस्थापित किए हैं इस बात का कल्पना करें। हम लोग वस्तु को अनंत से उठाए हैं बच्चों और आर दूरी तक, यदि हम लोग इसको, इस दूरी को यदि हम लोग आर मान लें कि एम द्रव्यमान की वस्तु से बी बिंदु के बीच की दूरी यदि आर है तो वस्तु को हम लोग कहाँ से विस्थापित किए। तो आप लोग थोड़ा सा लिमिट को थोड़ा सा बढ़िया से समझने का प्रयास करिएगा। आप हम लोग को बताइए कि ये अनंत दूरी तो इस द्रव्यमान के कारण है वस्तु, है ना, इस द्रव्यमान के कारण है। तो ये यहाँ से वस्तु को मैंने अनंत से उठाया और बी बिंदु तक ले गया, तो यहाँ से दोनों के बीच की दूरी कितनी होगी, अनंत से आर, चूंकि हम लोग यहाँ से यहाँ तक की दूरी को आर मान लिए।
ऐसे भी आप समझ सकते हैं कि x का वेरिएशन कहाँ से कहाँ तक हो रहा है। X एक बार यहाँ पर इन्फिनिटी था तो x की यहाँ पर दूरी कितनी हो जाएगी, r होगा। तो x वेरी कहाँ से कहाँ तक कर रहा है, इन्फिनिटी से r तक कर रहा है बच्चों। तो हम लोग इंटीग्रेशन में लिमिट हम लोग उसी का प्रयोग करेंगे, है ना। तो यहाँ पर देखिए दोनों तरफ समाकलन करने पर, यहाँ पे लिखेंगे दोनों तरफ समाकलन करने पर, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड, दोनों तरफ समाकलन करने पर समाकलन की सीमा क्या होगी, तो पहला लेंगे x से इन्फिनिटी, क्योंकि वस्तु को मैंने अनंत से उठाया और r दूरी तक ले गया, और x एक बार कितना हो रहा है, r मेरा हो रहा है, नहीं तो समाकलन करिए, इंटीग्रेशन हो गया इधर dw, इधर भी इंटीग्रेशन कहाँ से कहाँ होगा बच्चों, इन्फिनिटी टू r हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग क्या रखेंगे बच्चों, ये हो जाएगा जी एम एम और नीचे में हो जाएगा बाय एक्स स्क्वायर और ये हो जाएगा मेरा डी एक्स। तो अब देखिए कांस्टेंट टर्म है यहाँ पर, G M M constant term है, ये बाहर आ जाएगा, सिर्फ integration one by x square का होगा। तो डी डब्ल्यू का इंटीग्रेशन तो डब्ल्यू होता है, हम लोग जानते हैं। अब कांस्टेंट टर्म को हम लोग बाहर करेंगे जी एम एम और एक्स स्क्वायर को ऊपर करेंगे इन्फिनिटी टू are, तो यहाँ पर हो जाएगा x to the power minus two और ये हो जाएगा डी एक्स। तो डेट्स <coughs> तो डेट्स इम्प्लाइज तो that's implies W is equal to ये हो जाएगा जी एम एम, है ना। और इंटीग्रेशन यहाँ पर आप लोग जानते हैं कि x to the power minus two का इंटीग्रेशन कितना होता है, तो इसका इंटीग्रेशन होता है x to the power minus two plus one और ये भी हो जाएगा माइनस टू प्लस वन और ये हो जाएगा इन्फिनिटी टू आर। अब एक एक करके इसका लिमिट हम लोग इसको सेटिस्फाई करेगा एक्स को, तो that's implies W is equal to कितना हो गया जी एम एम, है ना। इसको सॉल्व करेंगे x to the power minus one और ये भी हो जाएगा माइनस वन और ये लिमिट आ गया एक्स, है ना, इन्फिनिटी टू आर होगा। तो अब हम लोग क्या करेंगे बच्चों, इस माइनस को हम लोग इधर करेंगे और लिमिट को सेटिस्फाई करेंगे। तो that's implies W is equal to हो गया जी एम एम, माइनस का यहाँ पर साइन लग गया, है ना, और एक बार लिमिट यहाँ पर आया बच्चों, यहाँ पर एक बार लिमिट आया तो ये लिमिट कितना हो गया x r to the power minus one, एक बार एक्स को आर सेटिस्फाई करेगा और एक बार एक्स को इन्फिनिटी सेटिस्फाई करेगा, क्योंकि एक्स का दो वेरिएशन हो रहा है, इन्फिनिटी टू आर हो रहा है, एक बार इन्फिनिटी सेटिस्फाई करेगा, यह हो गया infinity to the power minus one. मैं इसको यहाँ पर सॉल्व कर देता हूँ बच्चों, आप लोग इसको समझिए बढ़िया से। देखिए W is equal to कितना हो जाएगा माइनस, ये हो जाएगा जी एम एम, अब देखिए यहाँ पर one r to the power minus one है इसलिए हो जाएगा वन बाई are, और infinity to the power minus one है इसलिए वन बाई इन्फिनिटी हो जाएगा। और आप लोग जानते हैं बच्चों कि one by infinity is equal to कितना होता है जीरो, इसका मतलब ये टर्म मेरा जीरो हो गया। तो डब्लू का वैल्यू क्या आ गया, डब्लू का वैल्यू आ गया जी एम एम और नीचे में हो गया बाय are. अब गुरुत्वाकर्षण है ना, या गुरुत्व विभव की परिभाषा से आप लोग जानते हैं, देखिए गुरुत्व विभव का परिभाषा क्या होता है, देखिए गुरुत्व विभव की परिभाषा से, गुरुत्व विभव की परिभाषा से क्या जानते हैं, तो V is equal to होता है W by M होता है।
तो डेट्स इम्प्लाइज, तो डब्लू का वैल्यू क्या हो जाएगा बच्चों, जी एम एम, और नीचे में हो गया आर, और एक ठो एम यहाँ पर भी मौजूद है, तो ये एम और ये एम कैंसिल हो गया, तो v is equal to कितना होगा देखिए जी एम बाई यहाँ पर हो गया आर। तो ये मेरा व्यंजक निकल गया गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र, सॉरी गुरुत्वाकर्षण या गुरुत्व विभव का व्यंजक निकल गया, है ना। ये व्यंजकों को मैंने डिफाइन कर लिया बच्चों, है ना, या इसको हम लोग कैलकुलेट कर लिए बच्चों। तो आप लोग इसको अच्छी तरह से समझ सकते हैं बच्चों, है ना। तो ये क्या हो गया, गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र, ये गुरुत्वाकर्षण विभव का या गुरुत्व विभव का व्यंजक निकल गया। तो ये कैलकुलेशन को आप लोग अच्छी तरह से समझ पा, <coughs> पाए होंगे बच्चों, है ना। तो बच्चों आज मेरा वीडियो इतना ही रहेगा। तो आप लोग जितना भी बातें मैंने आज आप लोगों को बताया है, इसको अपने से आप लोग घर में बच्चों इसको प्रयास करें कि जितना कैलकुलेशन मैंने यहाँ पर किया है उतना कैलकुलेशन को आप लोग अपने से इसे समझने के बाद करें, है ना। तो ठीक है बच्चों, आप लोग इसे रिवीजन करें, इसे बढ़िया से देखें। यदि आप लोगों को एक बार में ये वीडियो नहीं समझ में आता है तो बच्चों इसको दो बार देखें। तो नेक्स्ट क्लास में बच्चों मैं बताऊँगा आप लोगों को कि किसी गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र की ऊर्जा कितनी होती है, है ना। उसके बाद मैं आप लोगों को बताऊँगा बच्चों कि गुरुत्वाकर्षण विभव और गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र की तीव्रता के बीच में क्या रिलेशन होता है, दोनों के बीच में संबंध क्या होता है। उसके बाद फिर बहुत सारा टॉपिक्स है अभी गुरुत्वाकर्षण, जैसे कि अभी एस्केप वेलोसिटी है, है ना, अभी बहुत सारा लेसन अभी टॉपिक्स है बच्चों, हम लोग उस पर धीरे धीरे हम लोग प्रकाश डालेंगे। ठीक है बच्चों, तब तक आप लोग इसे एंजॉय करें, मेरे वीडियो को अच्छी तरह से देख करके इसे समझने का प्रयास करें। मैं आप लोगों का ज़्यादा समय नहीं लूँगा बच्चों, आज इतना ही वीडियो बना करके मैं यहाँ पर समाप्त करना चाहूँगा। आप लोग बच्चे हमेशा हंसते रहें, खेलते रहें, मुस्कुराते रहें और इसी प्रकार हमारे वीडियो को देखें। यदि आप लोगों को ये वीडियो बच्चों बहुत पसंद आया है, पसंद आता है तो मेरे वीडियो को आप लोग लाइक करें बच्चों और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। यदि अच्छा लगता है तो इसे सब्सक्राइब भी करें बच्चों। ठीक है बच्चों, इन्हीं चंद शब्दों के साथ मैं इस वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ, है ना। आप लोग पुनः आप लोगों के साथ मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए लॉट्स ऑफ थैंक्स बच्चों, धन्यवाद, जय हिंद।